बिहार में एक बार फिर रजिस्ट्री करने का तरीका बदल दिया गया है। जी हाँ, इससे लोगों को काफ़ी ज़्यादा परेशानी होने वाली है, लेकिन जो अब नया नियम बनाया गया है उससे आपको दलालों का सामना नहीं करना होगा। जमीन रजिस्ट्री नियमों को आसान बनाने के लिए विभाग द्वारा कंप्यूटराइज रजिस्ट्रेशन की सुविधा शुरू की गई है। कोई भी व्यक्ति घर बैठे जमीन की खरीद बिक्री के लिए ऑनलाइन आवेदन भी कर सकता है। ऑनलाइन प्रक्रिया में मॉडल फॉर्म के तहत रजिस्ट्री कराना अब आसान हो चुका है। बैंक चालान के साथ कोई भी अपनी जरूरत के मुताबिक फॉर्म भरकर जमा कर सकता है। इसके लिए अब किसी व्यक्ति और कातिब की जरूरत नहीं पड़ेगी। अनपढ़ और अंगूठा छाप वाला व्यक्ति भी आसानी से जमीन की रजिस्ट्री अब करवा सकता है। क्या कुछ खबर सामने आई है, क्या बदलाव हुए हैं, आपको सब कुछ बताते हैं आगे की रिपोर्ट में। अब नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। अगर आप भी जमीन खरीदने की सोच रहे हैं या फिर जमीन बेचने की सोच रही हैं तो अब आपको दलालों का सहारा नहीं लेना होगा। जो भी हजारों लाख रुपए आप दलाल को देते थे वो अब नहीं देना है और ना ही जमीन खरीदने और बेचने के लिए कहीं इधर उधर जाना होगा आपको। एक तरफ सरकार आपके घर तक बस पहुंचाएगी, वो भी मुफ्त में, और उसी बस से आप जमीन के रजिस्ट्रेशन के लिए रजिस्ट्री ऑफिस जाएंगे और सही सलामत आपको बस के द्वारा ही वापस घर पहुंचा दिया जाएगा। तो वहीं दूसरी तरफ अब आपको रजिस्ट्री शुल्क देने के लिए बैंक नहीं बल्कि रजिस्ट्री ऑफिस ही जाना है। यानी कि अब आपको अगर जमीन खरीदना है तो ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। जो भी पैसे बिचौलिया लेते थे वो लोग अब उसमें शामिल नहीं हो पाएंगे। इतना ही नहीं बल्कि अब कातिब की भी जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। सरकार मॉडल डीड के आधार पर डॉक्यूमेंट्स तैयार जो होते हैं उसके तहत रजिस्ट्रेशन शुरू कर चुकी है। पचहत्तर प्रतिशत ये नियम अब लागू हो चुके हैं राज्य में और यही वजह है कि कातिब के द्वारा तैयार किया हुआ डॉक्यूमेंट से जमीन की रजिस्ट्री एकदम कम हो गई है। मॉडल डीड के तहत जमीन खरीदने और बेचने वाले डॉक्यूमेंट्स तैयार करके हाथों हाथ ही रजिस्ट्री अब लोग करवा लेते हैं। जी हाँ, बिहार के लोगों के लिए सरकार एक सराहनीय कदम अब उठा चुकी है, जिसके बाद अब लोगों को जमीन खरीदने और बेचने के लिए दलालों का सहारा नहीं लेना पड़ता है। यानी कि अब दलालों का खर्चा पानी रुक जाएगा। लेकिन उससे भी ज्यादा खुशी की बात यह है कि लोगों को सरकार एक ऐसी सुविधा देने जा रही है जिसके तहत आप किसी भी कोने में हो और आपको कहीं से भी कहीं भी जमीन खरीदनी हो, उसके लिए सरकार आपके घर तक मुफ्त में बस की सुविधा मुहैया करवाएगी। आपको रजिस्ट्री ऑफिस आना है और फिर आपका जब ज़मीन का सारा काम हो जाएगा, यानी कि रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, तो फिर आपको वहीं से निःशुल्क बस सुविधा के तहत घर पहुंचा दिया जाएगा। इतना ही नहीं बल्कि ज़रूरी खबर ये भी है कि अब ज़मीन खरीदने के लिए आपको कभी बैंक तो कभी रजिस्ट्री ऑफिस के चक्कर नहीं लगाने होंगे, बल्कि एक ही जगह सारा काम हो जाएगा। ये निर्णय खासकर लोगों के वक्त को बचाने के लिए लिया गया है। घंटों लाइन में लगकर रजिस्ट्री शुल्क के तौर पर चालान जमा करना पहले पड़ता था, जो कि अब रजिस्ट्री ऑफिस में ही जमा हो जाएगा।
इसके लिए आपको बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है। रजिस्ट्री का जो अमाउंट है जिसे जमा करने पहले आप बैंक में जाते थे, लंबी लाइन लगाते थे, उसके बाद भी कई बार आपका काम नहीं हो पाता था, जिसके लिए दूसरे दिन आपको वही प्रक्रिया अपनाना होता था। तो अब ऐसा नहीं होगा। अब आप रजिस्ट्री के साथ साथ अपने अकाउंट से ऑनलाइन माध्यम से और कार्ड के माध्यम से पेमेंट भी कर सकते हैं। कोऑपरेटिव सोसाइटी को ये जिम्मेदारी दी गई है। मुजफ्फरपुर के कार्यालयों में ये शुरुआत भी हो चुकी है और जल्द ही बिहार के हर एक जिले में ये सुविधा शुरू की जानी है। तो वहीं बात अब कातिबों की करें तो जमीन रजिस्ट्री के लिए अब मॉडल डीड का इस्तेमाल हो रहा है। इसको लेकर कातिबों में आक्रोश भी देखने को मिला। उनका कहना है कि एक तरफ से उन्हें रजिस्टर ऑफिस में लाइसेंस देकर बैठा दिया गया है, तो वहीं दूसरी तरफ रजिस्ट्री को भी रोक दिया गया है। जो सामान्य दस्तावेज होते हैं उसके रजिस्ट्री के स्लॉट को भी कम कर दिया गया है, जिससे कि कातिब काफ़ी ज़्यादा गुस्से में नजर आ रहे हैं। इस वजह से अब वो जल्द ही कोर्ट तक भी पहुंचने वाले हैं, शिकायत भी दर्ज करवाने वाले। रिपोर्ट के अनुसार अब 75 से 80 प्रतिशत रजिस्ट्री जो मॉडल डीड है, मॉडल डीड मॉडल के तहत अब रजिस्ट्री की जा रही है। तो जिस तरीके से ज़माना डिजिटल हो रहा है, इसे देखते हुए ज़मीन खरीदना बेचना ये सब भी मानो डिजिटल ही होते जा रहा है। कभी वेबसाइट बनाए जाते हैं तो कभी कई ऐसे ऐप आ जाते हैं, तो कभी सरकार के द्वारा ऐसा नियम लाया जाता है जहां आपको आपके घर से सीधे रजिस्ट्री ऑफिस मुफ्त बस सेवा के तहत लाया जाता है और फिर घर भी पहुंचाया जाता है। तो वहीं दूसरी तरफ अब आपको रजिस्ट्री शुल्क बैंक में नहीं बल्कि रजिस्ट्री ऑफिस में ही जमा करना है। ये सुविधा भी जल्द ही पूरे जिले में अब लोगों को उपलब्ध कराई जाएगी। तो कुल मिलाकर बात यही है कि अब बिहार में ज़मीन खरीदना बहुत ही आसान हो गया है। नए नए नियम आए दिन लाए जाते हैं, उसके लिए आपको सिर्फ रजिस्ट्री ऑफिस पहले जो जाना पड़ता था, अब आपको रजिस्ट्री शुल्क भी देना है तो रजिस्ट्री ऑफिस ही जाना है। बैंक में घंटों लाइन लगाने की ज़रूरत नहीं है और अपना वक्त बर्बाद नहीं करना है। साथ ही रजिस्ट्री के लिए अब कातिबों पर भी आपको निर्भर नहीं रहना है, बल्कि मॉडल डीड के आधार पर रजिस्ट्री को आसान बनाया जा रहा है। बाकी इससे जुड़ी आने वाले समय में कोई भी नई जानकारी सामने आती है तो आप तक हम जरूर पहुंचाएंगे। तब तक आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में बताइए, वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों के लिए बने रहें Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे थे पीयूष और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।